कल प्रधानमंत्री modi गच्चा खा गए थे। कल पूरा जो मीडिया का जो अटेंशन है वो विराट कोहली ले गए, क्योंकि उन्होंने शानदार बैटिंग की थी और पाकिस्तान को धूल चटाया। सोचिए, सचिन तेंदुलकर को पहला शतक बनाने में छिहत्तर वनडे खेलने पड़े। विराट कोहली शानदार हैं, लोग पूरा उनके पुराने ट्वीट शेयर कर रहे हैं, किस तरह से उन्होंने किसानों के समर्थन में ट्वीट किया था, मनीषा वाल्मीकि के लिए उन्होंने ट्वीट किया था और उनकी कप्तानी चली गई थी, मोहम्मद शमी के लिए ट्वीट किया था, अर्शदीप के साथ खड़े रहे थे। खैर, प्रधानमंत्री की एक खास बात जो है वो मुझे बहुत अच्छी लगती है कि वो कम से कम दीपावली मनाने जवानों के साथ जाते हैं। इस देश की सेना पर हम सबको गर्व है। कम से कम वहाँ प्रधानमंत्री की तारीफ़ करनी पड़ेगी कि वो जवानों को नहीं हटाते हैं कि हमको तस्वीर खिंचवाने दीजिए। चलिए, जो भी अच्छा हो, आलोच कोई अगर अच्छा करता है तो उसको कहिए अच्छा। ये अच्छी बात है कि इस देश के प्रधानमंत्री कम से कम दिवाली में सीमा पर जाते तो हैं, ये अच्छी एक परंपरा है। नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं National Dastak. आपको वो तमाम बड़ी खबरें लेकर दिखा रहा हूं जो सोशल मीडिया पर आज वायरल है। सोचिए, लुलु मॉल कितना विवादों में रहा, कैसे कैसे मार्केटिंग हुई, हिंदू मुस्लिम हुआ, वहां अफरा तफरी मच गई। लुलु मॉल वाले ने कहा कि 50% का ऑफर रहेगा, लोग पहुंच गए। अब जो सामान बिलिंग करवाने कोई लेके जाता था तो वो कहता था कि नहीं, इस पर ऑफर नहीं है, दूसरा वाला खरीदिए, उस पर ऑफर है। तो ये है मार्केटिंग। और ये है सुदर्शन टीवी का संपादक सुरेश चौहान के, ये भारत को भारत नहीं कहता है, ये हिंदुस्तान भी नहीं कहता, ये हिंदू स्थान कहता है। और इनका कहना है कि हम भारत पाकिस्तान के मैच का बॉयकॉट करेंगे। ये इकलौता ऐसा संपादक है, यह दरियाई गैंडा अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा है, इसकी ड्यूटी एलईसी पर लगा। ये कह रहा है कि पाकिस्तान से युद्ध होना चाहिए, सबसे पहले इनको भेजना चाहिए। सोचिए, ऐसे ऐसे टेलीविज़न में संपादक बैठे हैं। अभी अनुराग ठाकुर ने कहा था कि नाइबर कंट्री के साथ टेलीविज़न की वजह से रिश्ते खराब हो रहे हैं। मीडिया एंड एथिक्स में पढ़ाया जाता है, पता नहीं इस आदमी ने जर्नलिज्म की पढ़ाई भी की है कि नहीं। मीडिया एंड एथिक्स में है कि मीडिया की पढ़ाई में है कि आप भारत सरकार की जो फॉरेन पॉलिसी है, जो नाइबर कंट्री के साथ जो रिलेशनशिप है, जो बायलैटरल रिलेशनशिप है, उसके खिलाफ आप नहीं बोल सकते हैं, देशद्रोह है ये। ये आदमी सरेआम देशद्रोह का काम करता है और प्रधानमंत्री जी को बदनाम करता है। और अनुराग ठाकुर ने भी कहा था, कम्युनिकेशन मिनिस्टर्स की बैठक हुई थी कि टेलीविज़न की वजह से हमारे रिश्ते चीन, पाकिस्तान, बर्मा, भूटान, नेपाल से खराब हो रहे हैं।
तो ये है टीवी वालों की हालत। और प्रधानमंत्री अशोक स्वैन है ये, उन्होंने ट्वीट किया कि even the American president, the commander in chief does not wear a military uniform as if he is an fancy dress competition, this is nothing but an insult of the armed forces. ये अशोक स्वैन ने इस तरह के ट्वीट किए, मुझे नहीं पता इसके टेक्निकल जानकारी, सेना के जो रिटायर्ड, अ, कर्नल ब्रिगेडियर है वो बता सकते हैं, लेकिन मुझे प्रधानमंत्री की ये अदा पसंद है कि वो कम से कम इस देश के जवानों के साथ दीपावली तो मना रहे हैं। जाना चाहिए। मुलायम सिंह यादव जाते थे बॉर्डर पे, उन्होंने बहुत सारे फैसले भी किए थे, अब वो नहीं रहे। हमारे स-, जवान जब शहीद होते हैं तो उनकी, उनका पार्थिव शरीर उनके घर तक पहुंचे, इसकी व्यवस्था मुलायम सिंह यादव ने करवाई। मैं तो कह रहा हूं इस देश में सेना के जवानों की मिनिमम तनख्वाह 1 लाख रुपए और मैक्सिमम 5 लाख रुपए होनी चाहिए। बाबा साहब ने कहा है कि सेना की नौकरी मैक्सिमम सेक्रीफाइस की नौकरी है। 1 लाख मिनिमम, <clears throat> 5 lakh होनी चाहिए, प्लस सेना के जवानों की पूरी जिम्मेदारी भारत सरकार की होनी चाहिए, इस देश के हर नागरिक की होनी चाहिए। और आप लोग के लिए बता दूं कि सेना में सबसे ज़्यादा जवान किसानों के बेटे हैं, Jat, Gurjar, Patel, Maratha, S C, S T, O B C, minority के हैं, लेकिन उनकी सैलरी कम है, बहुत कम है। और अधिकारी लेवल पे बहुत भेदभाव होता है, एनडीए में, सीडीएस में, नेशनल डिफेंस एकेडमी में। और ये तस्वीर सोशल मीडिया पर आज बहुत वायरल है। तेलंगाना में आर एस प्रवीण ने बीएसपी का काया पलट कर दिया है और बाईपोल में शानदार रैलियां कर रहे हैं। और एक लखनऊ से दुखद तस्वीरें आ रही हैं। आप किसी से सहमत हो सकते हैं, सहमत हो सकते हैं, कानून का सहारा लीजिए, कानून हाथ में मत लीजिए। एक महिला है जो, जो दीप बेचते हैं, जो कामगार हैं, मेहनत कश लोग हैं, उनके दीप फोड़ रही है। कहा जा रहा है कि उनके घर के आगे इन्होंने अपना बाजार सजाया था। आप हटाने के लिए कहिए, आप कानूनी तरीका ले सकते हैं, लेकिन नुकसान मत पहुंचाइए, हमला मत कीजिए, ये बिल्कुल गलत है। और भारत रत्न सचिन तेंदुलकर के कहने पर मैंने इन्वर्टर खरीदा था, खराब हो गया। सोचिए, भारत के भारत रत्न प्रचार भी करते हैं, बाबा साहब भी भारत रत्न हैं। और सचिन को वनडे में पहली सेंचुरी लगाने के लिए 76 मैच का इंतजार करना पड़ा। स्लो बैटिंग से टीम हारती रही। CONGRESS ने इनको RAJYASabha भेजा था। CONGRESS के एक एक ऐसे ऐसे पाप हैं जिसको आप गिना नहीं सकते। और ये देखिए, ये वीडियो सुन लीजिए एक बार।
एक दलित बच्चे का सीट आप लोग क्या की? मैडम आपको रुकना पड़ेगा। एक दलित बच्चे का सीट क्या हुआ? डी रिजर्व सीट क्यों हुआ? क्या हुआ? ये बताइएगा ना मैडम, आप क्या कहने रही है? एक दलित बच्चे का सीट खा जाइएगा, ये बताइएगा ना मैडम। भाग रही हैं आप।
ये मनीष कुमार ने ट्वीट किया है, पटना में किस तरह से बहुजनों की हकमारी हो रही है और प्रोफेसर से पूछने पर वो बता नहीं रहे। राहुल गांधी के पास लाइसेंस है, ट्रेनिंग है उनको, the National Rifle Association of India ने उनको सर्टिफिकेट दिया है। तो चलिए राहुल गांधी के जो समर्थक और गुजरात के बनिए किसे चुनेंगे, मोरी घोंच के व्यापारी नरेंद्र modi को या हरियाणा के बनिए अरविंद केजरीवाल को? दोनों ही सीएम की सीएम रहे हैं। सोचिए, पहले बनिया समाज के लोग पैसा देते थे और उनके पैसे से राजनीति होती थी, वैसे समाज के लोग। अब वो सीधे राजनीति में आ रहे हैं। पहले सरकार बनवाते थे, उसके बाद आगे पीछे दौड़ना पड़ता था। मुझे लगता है वैश्य समाज के लोग ज़्यादा अच्छे हैं, वो रोज़गार कंपनी खड़ा करते हैं, रोज़गार पैदा करते हैं, नौकरियां देते हैं। बहुत कम जातिवाद हैं, जातिवादी हैं वो, बहुत कम कास्टिस्ट हैं, वो देश में विकास भी करते हैं, तो उनके साथ बने रहिए। लेकिन राजनीति का जो पैसाकरण हुआ है, अब तो किसी की कुर्सी खतरे में है। मैं चाहता हूं कि बनिया समाज, वैश्य समाज के लोग जमकर राजनीति में आए, ठाकुर समाज के लोग राजनीति में आए, बीपी सिंह, अर्जुन सिंह जैसे लोग। सोचिए इस देश में कौन लोग हैं जो S C, S T, O B C, minority, Patel, Jat, Gurjar, Maratha, ठाकुरों का हक खा रहे हैं, वैश्य समाज का हक खा रहे हैं, उनकी पहचान होनी चाहिए, चाहे वो राजनीति हो, मीडिया हो, जुडिशियरी हो, कॉलेज यूनिवर्सिटी हो, ब्यूरोक्रेसी हो। बनियों के पैसे से दूसरे लोग राजनीति करें और अपना काम कराने के लिए बनिया उनके आगे पीछे घूमे, वो दौर गया। अब बनिया खुद राजनीति कर रहा है। और गाजीपुर का गांव बहदीपुर, जहां ये बच्ची रहती है, बहुत तकलीफ दे तस्वीर है। इनके घर में टॉयलेट नहीं है, ये दिव्यांग है, इनके घर में जल्दी सरकार टॉयलेट बनवाए। इस देश में आदिवासियों की ज़मीन लूटना सबसे आसान काम है, कोई टीवी अखबार नहीं दिखाएगा। सोचिए आज भी ये लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। यूपी के लखनऊ गोमती नगर में पत्रकारपुरम मार्केट स्थित घर से एक महिला बाहर आकर वहां लगी दुकानों को डंडे से तोड़ दिया। और भाजपा राज में खरगोन के महामंडलेश्वर में पुलिस बर्बरता की हदें पार, मेरे आदिवासी परिवार की बहनों को थाने में मारा। तो ये लगातार एट्रोसिटी हो रही है। और विवेक त्रिपाठी, लुलु मॉल की मिडनाइट सेल में हंगामा, ग्राहक बोले रात बारह बजे से सुबह चार बजे तक शॉपिंग में पचास। सोचिए रात के बारह बजे से सुबह चार बजे तक, ये बहुत चालू है मॉल वाला। Look at how Canara Bank selling fixed deposit in Mumbai suburbs. सोचिए बैंकों की क्या हालत है कि फिक्स्ड डिपॉजिट बनने के बेचने के लिए घर घर घूमा जा रहा है। बिकाऊ लोग का क्या है, थाली के बैगन की तरह इधर से लगे, ये मधु किश्वर है। ये इतनी जातिवादी घोर, इसलिए मैं कह रहा हूँ ना कि ऐसे मनुवादियों को सबक सिखाना चाहिए, इन पर तो एस सी एस टी एक्ट में केस दर्ज होना चाहिए। बढ़िया जवाब दिया इसको सूरज कुमार बौद्ध ने। ये मधु मधु किश्वर घोर जातिवादी चटुकार मनुवादी पत्रकार हैं और ये बहुजन समाज को बिकने वाला समाज बता रहे हैं। इनको पता होना चाहिए कि अगर बिकने से कोई धर्म बदलता तो Ambani Adani सब आप ही के धर्म के हैं, सारा सब लोग को खरीद लीजिए। <clears throat> आपकी संस्कृति बेगुन है, इसलिए आप बैगन की बात मत कीजिए। अगर लोग पैसे लेकर धर्म बदल रहे हैं तो आप उनसे ज़्यादा पैसे लेकर बदलवा लीजिए। सर 16 मई 2022 को लुम्बिनी यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री modi का घर जो है बड़नगर, वो पूरी तरह से बुद्धिस्ट है। हो सकता है राजेंद्र प्रसाद सिंह ने कहा है कि प्रधानमंत्री जी यही आपका गांव बड़नगर है, कभी बौद्ध विहारों का नगर था। हेनसांग ने छः सौ छियालीस ईस्वी में, हेनसांग छः सौ छियालीस ईस्वी में आपके गांव गए थे, तब वहां से ग्यारह एक हज़ार से अधिक बौद्ध भिक्षु रहते थे। दस बौद्ध विहार थे, ये बौद्ध विहार आपके गांव में मिला है, अपना घर खोजिए प्रधानमंत्री जी। सर 16 मई 2022 को लुम्बिनी यात्रा के दौरान नरेंद्र modi ने कहा था कि उनका गांव बड़नगर बौद्ध का क्षेत्र रहा है। modi जी के पुरखे बौद्ध थे, बाद में जब धर्म परिवर बौद्ध धर्म भारत में पीछे हटा तो लोग गलत संगत में फंस गए। बड़नगर में modi जी ने विशाल बौद्ध म्यूजियम बनवाया है, तो बुद्धिस्ट को भी स... और ये देखिए पाखंड का कोई धर्म नहीं है, देखिए किस तरह से पाखंड का ये वीडियो है और सबसे ज़्यादा ये वीडियो वायरल हो रहा है। ये वीरेंद्र सहवाग ने ट्वीट किया है, it is relax पड़ोसी, it is only game. हमारे यहाँ दीपावली तो है तो पटाखा फोड़ रहे हैं और आप बे आप बेवजह टीवी तो तफरीह ले रहे हैं। और यूपी के नोएडा में क्लाइमेट एक्टिविस्ट लिसी प्रिया कंगजूम का मोबाइल छीन के ले गया। सोचिए, AMMITSHAH कह रहे थे कि हमारी बहन बेटियां गहने से लद कर रात में यूपी में घूम सकती हैं। और थोड़ी सी जो पी लिया ये यूपी पुलिस की है और ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा वायरल है। और आज कोहली की तारीफ कर रहा है। आज ये कोहली जब अनुष्का को बच्चा, सोचिए किस तरह से कोहली को पूरा देश याद कर रहा है, लेकिन वो कौन लोग थे जब वो कोहली किसानों के साथ खड़े हुए थे, अर्शदीप के साथ खड़े हुए थे, शमी के साथ खड़े हुए थे, मनीषा वाल्मीकि के साथ खड़े हुए थे, तो उनकी आलोचना कर रहे थे। और सुनवाई नहीं हुई तो करेंगे धर्म परिवर्तन, मनाएंगे काली दिवाली बाड़मेर बहुजन। और ये हैं भारत के पूर्व हेल्थ डीजी, भारत के शानदार कार्डियक सर्जन, दिल के डॉक्टर पद्मश्री डॉक्टर जगदीश प्रसाद, जो कह रहे हैं कि दीपावली में बहुजनों को, इस त्यौहार पर बहुजनों को, इसको दीप दानोत्सव भी बोलते हैं लोग, सम्राट अशोक इसको दीप दानोत्सव के तौर पे मनाते थे, तो कह रहे हैं कि इस त्यौहार पर अपने घर बहुजनों की किताब भी लाइए। और ये प्रधानमंत्री modi की तस्वीर आज भी सोशल मीडिया पर घूम रही है, जिसमें उन्होंने पुजारी को साइड कर दिया था। तो ये आज की सोशल मीडिया पर वायरल खबरें हैं और आपकी क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।